प्रहाटाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें महेश राम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइम्स डाइघर पुलिस ने मुम्रा के रहने वाले तीन चोरों को ग्रफतार किया है, दरसल ये पेशेवर चोर है जो हमेशा चोरी की घटना को अंजाम देते हैं फर्यादी योगेश उत्तम लोहार ने बाविस एक तो हजार एकीस को डाइघर पुलिस टेशन में चोरी की घटना की शिकायत दर्ज करवाई थी दैसर मोरी रोट पर आटो रिक्षा में उनके साथ लूट पार्ट की गई थी, इसमें 28,000 कैस्ट लेप्टॉप मोबाइल पावर बैंक लूट लिया था फर्यादे की शिकायत पर डाइघर पुलिस स्टेशन की डिटेक्शन टीम वरिष्ट पुलिस अधिकारियों के मार्दर्शन में चोरों की तलाश में जुट गई और आखिरकार पुलिस को इसमें काम्याबी भी मिली मोबाइल फोन लोकेशन और लेपटॉप में एंटी वाइरिस के जरिये मुम्रा के रहने वाले तीनों चोरों को डाइघर पुलिस ने गिरफतार कर लिया पहले आरोपी का नाम है मुहम्मद हयात इबराहिम उर्फ मम्मू सयद 30 साल जो मुम्रा के अमरित नगर का रहने वाला है और दूसरे आरोपी का नाम है मुस्तफा उर्फ मुस्तु हमीद पावसकर 37 साल जो कौसा स्रीलंका का रहने वाला है और तीसरा आरूपी मुजमिल उर्फ गुड़ू उर्फ हारर जसीम शेख है जो 24 वर्षी है ये मुम्रा के अमरित नगर का रहने वाला है पुलिस ने बताय कि इनके पास से 65,300 रुपे के मुद्दे माल जब्द किये गए हैं इनके खिलाफ मुलूंट नांदेड मुम्रा पुलिसी स्टेशन में और भी कई चोरी की घटनाओं के मामले दर्ज हैं बहराल पुलिस ने प्रेस कॉन्फरेंस में क्या जानकारी दी है सुनिए अड़ेस अनि तुम्चे अंटी वाहिर पहिला जो आरोपिया है तो मुहम्मद हया इब्राहिम सैयद है दुसरा जो आरोपिया है तो मुस्तप्पा उर्फ मुस्तुहमित पावसकर है तिसरा जो आरोपिया है तो मुझजम्मिल उर्फ गुड़ू उर्फ हॉररर जैसिम शेक है जची रिक्षा है यतले जे पहिले दो नंबर सांगित लेते हैबिच्वल ओफेंडर है